Hello everyone, my name is Deepa Mehta and welcome back to the channel Kosher Learning. Students, अभी हम पढ़ रहे हैं Class-12 के लिए Indian Economic Development को, जिसका हमें चैप्टर नंबर 4 आज कवर करना है। चैप्टर नंबर 4 का नाम क्या है? Economic reforms since 1991 new economic policies के बारे में। इस चैप्टर के अंदर हमें बहुत सारे मेजर टॉपिक्स को कवर करना है, जैसे कि लिबरलाइजेशन हो गया, जैसे कि प्रीवेटाइजेशन हो गया, जैसे कि ग्लोबलाइजेशन हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, उसके कुछ सब टॉपिक्स को पढ़ना है, जैसे डीमोनेटाइजेशन हो गया, जैसे जीएसटी है। तो हम क्या करेंगे, इस चैप्टर को अपना पार्ट वाइज कवर करेंगे। ठीक है, पार्ट 1 में हमें क्या क्या चीजें कवर करनी है एक बार उसको मोटा मोटी समझ लेते हैं। ठीक है, पार्ट 1 में हम पढ़ेंगे Economic Reforms के बारे में। क्या पढ़ेंगे? सबसे पहला टॉपिक जो हमें कवर करना है अपने पार्ट 1 में, वो क्या करना है, Economic Reforms के बारे में। Economic Reforms क्या होता है इसको समझेंगे, क्योंकि ये हमारे चैप्टर का क्या है, बेसिकली बेस बनेगा। जब आपको समझ में आएगा कि Economic Reforms क्या होते हैं, तभी तुम इसके आगे की स्टोरी को समझ पाओगे। इसके बाद हमें इस चैप्टर के अंदर, आई मीन इस पार्ट के अंदर हमें क्या कवर करना है, इसके अंदर हमें कवर करना है लिबरलाइजेशन को। किसको कवर करना है? लिबरलाइजेशन को। लिबरलाइजेशन के बाद हम इसके पॉजिटिव नेगेटिव सारे इम्पेक्ट्स को पढ़ेंगे। इसके बाद हमें इसमें कवर करना है डीमोनेटाइजेशन को, डीमोनेटाइजेशन को, और उसके बाद हमें क्या कवर करना है इसमें, जीएसटी को। ठीक है, तो ये हमें क्या है, मेजर चार टॉपिक कवर करने किसके, अपने पार्ट 1 के अंदर। पार्ट 2 के अंदर फिर हम अपने, अ, रिमेनिंग टॉपिक को कवर करेंगे, जैसे प्रीवेटाइजेशन हो गया, एंड पार्ट, अ, 3 में हम कवर करेंगे अपने ग्लोबलाइजेशन के बारे में। चलो अपने चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला टॉपिक क्या है हमारा, ये सबसे पहले हमें क्या कवर करना है, सबसे पहले हमें पढ़ना है कि मीनिंग ऑफ Economic Reforms क्या होता है। देखो रिफॉर्म्स का मतलब होता है मेजर चेंजेस, बहुत बड़े बदलाव जो कि पॉजिटिव हो। ठीक है, तो रिफॉर्म्स का मतलब क्या हो गया, एक तरीके से जो मेजर हमारे चेंजेस आते हैं इकोनॉमी के अंदर, उनको क्या बोला जाता है, रिफॉर्म्स बोला जाता है। सबसे पहले हमें समझना है कि Economic Reforms क्या होते हैं। अगर एग्जाम में आपका लिखने को आता है लिबरलाइजेशन क्या होता है, या लिखने को आएगा प्रीवेटाइजेशन क्या होता है, या फिर लिखने को आएगा ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, तो उसको इंट्रोड्यूस करते समय आपको Economic Reforms के बारे में पता होना चाहिए, जिससे आप बहुत अच्छे से अपनी क्या है आगे स्टोरी को लिख सको। तो सबसे पहला टॉपिक क्या है, मीनिंग ऑफ Economic Reforms के बारे में। अभी पढ़ते Economic Reforms क्या होता है, कहते हैं Economic Reforms refers to set of economic policy. क्या इसने बोला कि Economic Reforms का मतलब क्या होता है, सेट ऑफ Economic policy. अच्छा, इकोनॉमिक वर्ड जहां पे भी आया इसका मतलब होता है something which is related to money. कोई भी ऐसी चीज जो हमारे पैसों से संबंधित है, मनी से संबंधित है, उसको वहां पे वर्ड क्या यूज करा जाता है, इकोनॉमिक। ठीक है, तो Economic Reforms refer to set of economic policy जो कि डायरेक्ट करती है क्या करने के लिए, एक्सेलरेट करने का के लिए। एक्सेलरेट का मतलब क्या होता है, किसी चीज को इम्प्रूव करना, बढ़ाना। Directed to accelerate the pace of growth and development. तो इसने यहाँ पे सीधा सीधा हमें क्या बोला, अगर हम आसान शब्दों में समझे तो इसने बोला Economic Reform का मतलब एक ऐसी सेट से है जो जिसमें क्या है, बहुत सारी इकोनॉमिक पॉलिसी है, लेकिन उन इकोनॉमिक पॉलिसी का जो मेन उद्देश्य है या जो मेन पर्पस है वो क्या है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए काम करना। किसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, तो किसी एक पर्टिकुलर नेशन की इकोनॉमी के लिए। आई होप चीज समझ में आई होगी कि Economic Reforms क्या होता है। तो Economic Reforms को एक बार मोटा मोटी समझ लेते हैं कि क्या है करके, ठीक है। यहाँ पे एक बार हम इसको क्या करेंगे, एक पिक्चर की मदद से समझेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या है, इकोनॉमिक, ये डेफिनेशन को याद करने के क्या होते हैं, इजी वे होते हैं। रिफॉर्म क्या है, a set of economic policy, set of economic policies, a set of economic policies जो कि हमें क्या करता है, एक्सिलरेट करता है। एक्सिलरेट करने का मतलब समझते हैं, बढ़ाना। एक्सिलरेट करता है किसको, the pace of growth and development, development of a nation, of a nation. I hope easily आपको Economic Reforms की डेफिनेशन याद हो गई होगी कि Economic Reform क्या है, एक सेट ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसीज है जो कि एक्सेलरेट करते हैं किसको, pace of growth and development of a nation को, ठीक है। डेफिनेशन समझ में आ गई। जब तुम्हें ये डेफिनेशन समझ में आ गई है तो अब हम क्या करेंगे, इसके आने वाले टॉपिक्स को इजीली समझ सकते हैं। तो सबसे पहले इसने क्या बोला, अभी तक हमने समझा कि Economic Reforms क्या होता है। Economic Reforms को हमने पढ़ा कि Economic Reforms एक सेट ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी होती है जो कि एक्सेलरेट करता है या बढ़ाता है किसी चीज को, किसी भी देश की इकोनॉमी की, इकोनॉमी को, ठीक है। मतलब जिससे कि वहां पे ग्रोथ हो सके, वहां पे डेवलपमेंट हो सके। अब आप सोचोगे कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट तो अलग-अलग, सॉरी एक ही चीज है, अलग-अलग क्यों बोला जा रहा है, तो ऑब्वियस है कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में फर्क होता है। क्या फर्क होता है वो यहाँ पे हम कवर नहीं कर रहे, क्योंकि यहाँ पे कवर करेंगे तो हमारे जो चैप्टर का रिदम है वो खराब हो जाएगा, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। कहता है वाई Economic Reforms. ये तो हमने समझा कि Economic Reforms क्या होता है, अभी हमें समझना है कि Economic Reforms क्यों होते हैं। तो कहता है Economic Reforms को करने के पीछे जो मेन कारण है वो क्या है, हमारी नाइनटीज की जो क्राइसिस थे उनके बारे में, ठीक है। तो नाइनटीज की क्राइसिस के कारण हमारे यहाँ पे Economic Reforms को लाया गया। अभी तक तुम्हें ये नहीं पता कि Economic Reforms को क्या क्या, मतलब कौन सी चीजें ऐसी जो Economic Reforms के अंदर कवर करी जा रही है। अभी तुमने सिंपली एक मीनिंग समझा कि Economic Reforms होता क्या है। तो समझते हैं आगे, कहते हैं 1991 the government of India initiated a series of economic reforms to pull the economy out of the crisis of 90s। इसने क्या बोला, इसने बोला 1991 में जो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थी उन्होंने इनिशिएट करे Economic Reforms को, जिससे कि वो अपनी इंडियन इकोनॉमी को जो नाइंटीज के क्राइसिस है उससे बाहर ला सके। क्या करे, जो नाइंटीज के क्राइसिस है उससे बाहर ला सके। अब आप सोचोगे कि यार ये नाइंटीज के क्राइसिस क्या है, ये जो ये नाइंटीज के क्राइसिस है बेसिकली इसमें जब हम अपने Economic Reforms को लेके आए तो हमें क्या-क्या फायदा हुआ इसके बारे में। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि बेसिकली हमारे जो नाइनटीज के क्राइसिस थे वो क्या थे और उसके बाद हमारी जो Economic Reforms उनको लाने के बाद फायदा क्या हुआ। देखो मैं यहाँ पे तुम्हें बहुत क्रिस्प मैनर में समझाऊँगी क्योंकि आगे हमें क्या करना है, इसको डिटेल्ड मैनर में पढ़ना है, लेकिन डेफिनेशन का मीनिंग तुम्हें साथ साथ याद होते रहे, इसीलिए मैं क्या है यहाँ पे तुम्हें एक छोटी सी समरी समझा देती हूँ। आप सबको पता है अभी हमने चैप्टर वन अपना खत्म करा था जिसका नाम था Indian economy on the eve of independence. यहाँ पे हमने समझा था कि हमारी जो इंडियन इकोनॉमी है उसको ब्रिटिशर्स उसका क्या हाल करके गए। उसके बाद हमने पढ़ा अपनी पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। पंचवर्षीय योजनाओं में आपने पढ़ा था कि हमारे यहाँ पे जो इंडियन गवर्नमेंट है वो क्या करती है, हर मतलब पांच पांच सालों के लिए क्या बनाती है, प्लान्स बनाती है, जिसमें वो क्या करते हैं उन मुद्दों के ऊपर काम करते हैं जिनके ऊपर क्या है बेसिकली इंडिया क्या है थोड़ा पिछड़ा हुआ है। अब क्योंकि इनके ऊपर इंडियन गवर्नमेंट काम कर रही है लेकिन उसके उतने अच्छे रिजल्ट नहीं आ पा रहे, जिसकी वजह से हुआ क्या, हमारी जो इंडियन इकोनॉमी थी ना वो एक तरीके से कैसी थी, स्टेगनेंट थी, मतलब बहुत अच्छा वो ग्रो नहीं कर पा रही थी, स्टेगनेंट थी, ठीक है। एंड कैसी थी, बैकवर्ड थी, कैसी है, बैकवर्ड है। तो अभी हमारे यहाँ पे क्या है दिक्कत, हमारे यहाँ पर हुई क्या कि एक तो हमारे यहाँ पर आने लगा, आ, पहली जो चीज हमारे यहाँ पर आई वो क्या समस्या क्या जनरेट हुई, वो अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या जनरेट हुई। क्या हुई, अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या, मतलब हमारे यहाँ पे क्या है, बेरोजगारी हद से ज्यादा बढ़ी थी। कब, जब हमारे यहाँ पे Economic Reforms को नहीं लिया गया था तब की हम बात कर रहे हैं। पर कैपिटा इनकम हमारी कैसी थी, लेस थी, मतलब लेस पर कैपिटा इनकम थी, लेस पर कैपिटा इनकम थी हमारे यहाँ पे। इसके अलावा shortage of, shortage of foreign exchange reserve, मतलब फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की हमारे पास कमी थी, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की हमारे पास कमी थी, ठीक है। इसके बाद इंडिया कैसे था, डिपेंडेंट था, किसके ऊपर, डेवलप्ड नेशन के ऊपर, किसके लिए, फूड ग्रेन्स वगैरह के लिए, ठीक है। तो हम कैसे थे, डेवलपिंग नेशन थे। और एक जो मेजर चीज थी वो था crisis of balance of payment. I am sorry, यहाँ पे मेरे को लिखना चाहिए था फाइव, क्राइसिस ऑफ बीओपी, ठीक है। तो ये कुछ कारण थे जिसकी वजह से हमारे यहाँ पे इंडिया को क्या लेने पड़े, कुछ मेजर रिफॉर्म्स को लेके आना पड़ा। क्राइसिस ऑफ, यहाँ पे इन शॉर्ट में बीओपी लिख देती हूँ, बैलेंस ऑफ पेमेंट के। तो ये कुछ कारण थे जिसकी वजह से इंडिया को क्या करना पड़ा, इंडियन रिफॉर्म्स को लेके आना पड़ा, ठीक है। चलो, जो हम ये नाइनटीज के क्राइसिस की बात करें, ये यही सारे क्राइसिस थे। तो कहते हैं in 1991 the government of India initiated a series of economic reforms to pull the economy out of the crisis.
1991 में इंडियन इकोनॉमी की रिफॉर्म्स को लेके आई, जिससे वो क्या करे, इन नाइनटीज के क्राइसिस को लेके आ सके। अगर एग्जाम में आप लिख के आते हो तो सिर्फ नाइनटीज के क्राइसिस ना लिख के दो तीन क्राइसिस को भी अगर आप लिख दोगे तो वेल एंड गुड रहेगा। जैसे मैंने तुम्हें क्राइसिस बताए कि अनएम्प्लॉयमेंट थे, ठीक है, उसके बाद हमारा जो बीओपी थी उसकी हालत बहुत खराब थी, मतलब बैलेंस ऑफ पेमेंट की जो हालत थी वो बहुत ज्यादा खराब थी। उसके अलावा हमारे यहाँ पे इंडिया कैसी थी, एक डिपेंडेंट कंट्री थी, किसके ऊपर, जितने भी डेवलप्ड नेशन है उनके ऊपर, ठीक है। तो कहते हैं these reforms came to known as new economic policy. कहते हैं इन रिफॉर्म्स को इन शॉर्ट बोला क्या गया, इनको नैप करके बोला गया, New Economic policy इनको बोला जाता है। क्या बोला जाता है, New Economic policy. अब अगर पूछा जाए कि New Economic policy के अंदर जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट है उसने किन किन चीजों को कंसिडर करा या किसके बारे में स्टडी करी, तो तीन मेजर पॉलिसी चेंजेस को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा गया है। सबसे पहले पॉलिसी ऑफ लिबरलाइजेशन के बारे में बात करी गई, किसके बारे में, पॉलिसी ऑफ लिबरलाइजेशन। तीनों के अपने आप ही क्या है, मीनिंग निकल के आ जाते हैं। तो लिबरलाइजेशन का मतलब लिबरल होना, आसान करना चीजों को, ठीक है। अगर हम किसी मुद्दे पे क्या है थोड़ा लिबरल हो जाते हैं तो हम वहां पे चीजों को क्या कर रहे हैं, आसान कर रहे हैं। तो सबसे पहले इंडिया ने जो हमारे यहाँ पे पॉलिसी को अपनाया वो किसको अपनाया है, पॉलिसी ऑफ लिबरलाइजेशन को अपनाया गया है कि चीजों को थोड़ा लिबरल करने की जरूरत है, थोड़ा आसान करने की जरूरत है। उसके बाद द पॉलिसी ऑफ प्रिवेटाइजेशन के ऊपर बात किया गया। प्रिवेटाइजेशन का मतलब क्या हो गया कि चीजों को क्या है प्राइवेट करा जाए, मतलब ऐसे सेक्टर जहां पे क्या है गवर्नमेंट के सेक्टर है बट वो बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे ड्यू टू मिसमैनेजमेंट या किसी और वजह से, उनको उन्होंने क्या बोला कि प्राइवेट आप कर दो। अभी हम आगे जब अपना प्रिवेटाइजेशन वाला टॉपिक कवर करेंगे उस समय पर हम देखेंगे कि कौन कौन से हमारे पब्लिक सेक्टर थे जिनको बाद में क्या करा गया, प्रिवेटाइजेशन करा गया। और इस प्रिवेटाइजेशन के दौरान जो बैंकिंग सेक्टर है उसके प्रिवेटाइजेशन के ऊपर भी हम बात करेंगे, क्योंकि किसी भी कंट्री के लिए उसका जो बैंकिंग सेक्टर होता है ना वो एक तरीके से उसकी क्या होती है, बैकबोन होती है, ठीक है। तो उसकी प्रिवेटाइजेशन को करने की जरूरत थी या नहीं थी इसको समझेंगे, और क्या इसमें major sorry further privatisation, privatisation हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए उसके बारे में पढ़ेंगे। And third one is the globalisation के बारे में, किसके बारे में पढ़ेंगे, ग्लोबलाइजेशन के बारे में, ठीक है। तो हमें अगर बात करें कि Economic Reforms को क्यों लाया गया, तो 19 के क्राइसिस से बाहर निकलने के लिए Economic Reforms को लाया गया। Economic Reforms के अंदर मेजरली हमें तीन चीजों को कवर करना है। सबसे पहला है policy of liberalisation, policy of privatisation and policy of globalisation, जिसमें से आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो क्या रहेगा, लिबरलाइजेशन रहेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। ये चीज हमने समझ ही ली कि अगर हम branches of New Economic policy के बारे में लिखने को आते हैं तो लिबरलाइजेशन, प्रिवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन के बारे में लिखने को आएगा। अभी आप लोग क्या है ट्वेल्थ के एग्जाम दोगे, ट्वेल्थ के एग्जाम में आप देखोगे कि इन तीनों में से किसी ना किसी एक के बारे में लिखने को आएगा ही आएगा। तो चाहे वो आपसे लिबरलाइजेशन में क्या करेगा, एक मेजर क्वेश्चन पूछेगा, या फिर प्रिवेटाइजेशन में, या फिर ग्लोबलाइजेशन में। और ये कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो आपको क्या है कि अगर आप ट्वेल्थ में हो या आप कल को ग्रेजुएशन करते हो या मास्टर्स करते हो तब तक भी ये क्वेश्चन आपके क्या है फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं, ठीक है। जब भी आप एग्जाम देने बैठोगे तो आप देखोगे कि आपकी जो क्वेश्चन पेपर है उसमें यहाँ इन मतलब इस पोर्शन से क्वेश्चन पूछ ही लेते हैं। तो ये चीज आपको क्या है बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं लिबरलाइजेशन के, ठीक है? नेम से ही पता चल रहा है लिबरलाइजेशन का। अच्छा लिबरलाइजेशन का हिंदी मतलब होता है उदारीकरण। क्या मतलब होता है इसका? उदारीकरण, ठीक है ना? उदारीकरण का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को लेके उदार होना, ठीक है? मतलब किसी चीज़ को लेके लिबरल होना, इजी कर देना उस चीज़ को, ठीक है? उदारीकरण। तो लिबरलाइजेशन इज़ द प्रोसेस. इसने क्या बोला कि लिबरलाइजेशन क्या है? लिबरलाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे एलिमिनेट करा जाता है। अब ये एलिमिनेट का मतलब क्या हो गया कि चीज़ों को खत्म करना। Elimination of control of the state over economic activities. मतलब इसने क्या बोला, लिबरलाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ से एलिमिनेट करी जाती हैं चीज़ें, हटाई जाती हैं कि, कि किसके ऊपर से? इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के ऊपर से। जैसे कि हमारे यहाँ पे एक छोटा सा मैं तुम्हें एक एग्जांपल दे देती हूँ। मान लो कि पहले आपको क्या करना पड़ता था कि किसी एक पर्टिकुलर एक्टिविटी को करने के लिए आपको गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना पड़ता है। अब उस लाइसेंस को लेने के लिए आप क्या करोगे, गवर्नमेंट ऑफिस के धक्के खाओगे, वहाँ पर आप क्या करोगे, अप्लाई करोगे, फॉर्म फिल करोगे, फ़ीस पे करोगे, मतलब क्यूज में लगोगे, और जिससे क्या है आपका एक लंबा समय उसमें चला जाता है। और समटाइम ये चीजें क्या करते हैं, किसी भी पर्सन को डिस्करेज करते हैं काम को करने के लिए। तो यहाँ पे क्या बोला गया, गवर्नमेंट ने क्या बोला कि चीजों को क्या है थोड़ा लिबरल करने की जरूरत है। जैसे आज की डेट में आप देखोगे कि अगर आपको अपने सपोज़ करो कि इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करना है, तो आप क्या करते हो, अपने घर से बैठ के एक सिंगल क्लिक पे क्या कर देते हो, अपने बिल को पे कर देते हो। लेकिन पहले चीजें इतनी इजी नहीं थी। पहले आपको क्या करना पड़ता था, लंबी लंबी क्यूज में लग के आपको अपने बिल्स को पे करना होता था। और सम टाइम आपको क्या था, जो प्राइवेट सॉरी जो आपके प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन थे वो क्या करते थे, इसके बदले में आपसे क्या करते थे, कुछ पैसे चार्ज करते थे। एक तरीके से आप उसे ब्राइब कह सकते हो, वो चार्ज करते थे जिससे वो आपके काम को क्या है जल्दी करवा सके। तो इन्होंने क्या बोला कि हमें चीजों को लिबरल करने की जरूरत है, आसान करने की जरूरत है। तो liberalisation is the process of means of elimination of control of the state over economic activity. It provides a greater autonomy to the business enterprise in decision making and eliminates government interference. इसने बोला कि जो लिबरलाइजेशन है ना, उसने क्या करा, एक तो जो गवर्नमेंट का कंट्रोल है इकोनॉमिक एक्टिविटी को के ऊपर, उसको धीरे धीरे खत्म करना शुरू करा। दूसरी चीज इसने बोला कि it provides a greater autonomy to the business enterprise. इसने बोला कि और इसने साथ के साथ हमें क्या करी, ऑटोनॉमी प्रोवाइड करी किसको, बिजनेस एंटरप्राइजेस को या बिजनेस हाउसेस को, जिससे कि वो क्या कर सके, अपनी क्विक डिसीजन मेकिंग कर सके और साथ के साथ एलिमिनेट कर सके गवर्नमेंट इंटरफेरेंस को। जैसे पहले के समय में आपने देखा होगा कि कई सारी चीजें ऐसी थी जो आपको, जिसमें आपको क्या है गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस की जरूरत पड़ती थी, लेकिन आज की डेट में ऐसे नहीं। जैसे सपोज करो कि पहले अगर आपको एफआईआर लिखवाना है तो आपको क्या करना पड़ता था, विजिट करना पड़ता था पुलिस इंस्पेक्टर के पास, लेकिन आज की डेट में आप उसे भी क्या कर सकते हो, अपनी ऑनलाइन फाइल कर सकते हो। पहले की डेट में आपको स्कूल के जो एडमिशन थे वो स्कूल में विजिट करके करवाने पड़ते थे, लेकिन आज की डेट में आप क्या कर सकते हो, इंटरनेट की मदद से उसे अपने आप से भी क्या कर सकते हो, कर सकते हो। तो ये सारी की सारी चीजें किसके अंदर आती हैं, ये सारी की सारी चीजें आएंगी लिबरलाइजेशन के अंदर। तो अपने आसपास कोई भी चीज आप देखोगे जिसमें आप देख, कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी जहां पे आप ये देखोगे कि आपको पहले करने में उसे डिफिकल्टी फेस करनी पड़ती थी, बट आज की डेट में आप उसे इजीली कर पा रहे हो, तो वो किसकी वजह से हो रहा है, ड्यू टू लिबरलाइजेशन। चाहे वो आपकी इलेक्ट्रिसिटी के बिल हो, चाहे वो आपके टेलीफोन के कनेक्शन आप अप्लाई कर रहे हो, तो ये सारी की सारी चीजें किसके अंदर आती है, लिबरलाइजेशन के अंदर। आई होप समझ में आ गया होगा कि लिबरलाइजेशन का मतलब क्या होता है। अभी हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। कहते हैं following are some notable observations in this regard. अच्छा, अभी हमें समझना है कि क्या क्या हमारी ऑब्जर्वेशन रही लिबरलाइजेशन में। कहते हैं प्रायर टू 1991, सबसे पहले तो जो लिबरलाइजेशन है ये आया कब, तो लिबरलाइजेशन आया हमारा 1991 में ही आया। प्रिवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये तीनों की तीनों हमारी जो नीतियां हैं ये कब आई है, 1991 में आई है। उससे पहले हमारे यहाँ पे जो रिफॉर्म्स के नाम पे जो चीजें हो रही थी वो क्या थी, सिर्फ पंचवर्षीय योजना ही हमारे पास थी, ठीक है। तो कहते चलो समझते, कहते हैं prior to 1991 government had imposed several types of control on private enterprises in the domestic economy. Very true. इसने बोला कि 1991 से पहले देखा जाए तो जो गवर्नमेंट थे ना उसने बहुत सारे कंट्रोल्स लगाए थे किसके ऊपर, प्राइवेट एंटरप्राइजेस के ऊपर काम करते समय, जिससे उन एंटरप्राइजेस को प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था। क्यों? क्योंकि उनको क्या था कि इन्वेस्टमेंट उनका लग रहा है लेकिन इंटरफेरेंस किसकी है, गवर्नमेंट की। तो these include industrial licensing system. इसने बोला क्या क्या चीजें थी जहां पर गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस थी। तो सबसे पहले इसने बोला कि एक तो गया लाइसेंसिंग सिस्टम, कि मतलब अगर किसी भी प्राइवेट कंपनी को, किसी भी प्राइवेट हाउस को अगर किसी बिजनेस को परफॉर्म करना है तो उसको क्या करना पड़ता था, गवर्नमेंट के पास जाके लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ता था। और वो लाइसेंस को लेना गवर्नमेंट से क्या था, बहुत ही टेढ़ी खीर थी। मतलब गवर्नमेंट के पास लंबी लंबी क्यूज में लगना, हैवी उनको अमाउंट पे करना, उसके बाद कागज के थ्रू अपने फॉर्म्स को अप्लाई करना, तो इस क्या थे, थोड़ा पैनिक काम हो जाते थे। कहते हैं प्राइस कंट्रोल और फाइनेंशियल कंट्रोल और financial control on the goods. दूसरा हमारे यहाँ पे इन्होंने बोला पहले तो लाइसेंस सिस्टम था ही, दूसरा इसने बोला कि जो गवर्नमेंट थी वो क्या करती थी, प्राइसेस को भी कंट्रोल करती थी कि हमारे जो गुड्स है उसका प्राइस कितना होना चाहिए। तो ये भी क्या था, एक तरीके से इंटरफेरेंस थी किसकी, गवर्नमेंट की। उसके बाद इसने बोला कि इंपोर्ट के लिए लाइसेंस लेना, इंपोर्ट के लिए लाइसेंस लेने का मतलब क्या हो गया कि अगर आप विदेशों से कुछ सामान मंगवा रहे हो तो उसके उससे पहले आपको गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ता था कि हम वहां से सामान मंगवाएं या ना मंगवाएं, तो इंपोर्ट लाइसेंस लेना। उसके बाद फॉरेन एक्सचेंज को गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल किया जाना, ठीक है। और उसके बाद restrictions on the investment by big business houses etcetera. और उसके बाद इसने बोला कि जितने भी बड़े बिजनेस हाउसेस थे उनको क्या करना था, उनकी इन्वेस्टमेंट पे क्या था, रेस्ट्रिक्शंस लगा हुआ था। मतलब अगर उनको इन्वेस्ट करना है तो उनको गवर्नमेंट से क्या करना पड़ता था, परमिशन लेना पड़ता था। तो ये क्या थी, बेसिकली कुछ प्रॉब्लम थी जो फेस करनी पड़ी बिफोर लिबरलाइजेशन, ठीक है।
आगे इसने बोला it was experience by the government that several shortcoming has emerged in the economy on account of this control. फिर इन्होंने देखा, इन्होंने एक्सपीरियंस करा किसने, गवर्नमेंट ने, कि बहुत सारी क्या है प्रॉब्लम आ रही है किस तरीके से, इस तरीके से काम करने में, जहाँ पर हमारी क्या है चीजें लिबरल नहीं है, बहुत ज्यादा लिबरल ना होने के कारण दिक्कत दोनों को आती थी, प्राइवेट हाउसेस को भी आती है, गवर्नमेंट को भी आती है। गवर्नमेंट को क्यों आ रही है, क्योंकि गवर्नमेंट का बहुत सारा जो इन्वेस्टमेंट है, मतलब एम्प्लॉय की जो कॉस्ट है वो इनकर होती थी, साथ के साथ गवर्नमेंट को क्या है बहुत सारा अपना एक तरीके से आ, पैसा भी लगता था और बहुत ज्यादा क्या है टाइमिंग भी जाता था गवर्नमेंट का। तो this control had given rise to the corruption, undue delays and inefficiency. कहता है कि इस तरीके से हुआ क्या, इन कंट्रोल के लगने के कारण हमारे यहाँ पे करप्शन बहुत ज्यादा बढ़ गया। जैसे एक छोटी सी चीज समझते हैं, मान लो किसी बच्चे को एडमिशन एक स्कूल में करवाना है, अब दिक्कत क्या है कि आप उसको ऑनलाइन एडमिशन को कर नहीं सकते क्योंकि चीजें उतनी लिबरल है नहीं, आपको स्कूल में ही जाके एडमिशन करवाना पड़ेगा। तो अब उस स्कूल में एडमिशन को करवाने के लिए आपको क्या करने पड़ते थे, ब्राइब्स वगैरह पे करनी पड़ती थी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के जो कंट्रोल्स थे उससे क्या हुआ, करप्शन को बढ़ावा मिला, अनड्यू डिलेज होने लगा। क्या होने लगा, डिले होने लगा, क्योंकि यहाँ पे क्योंकि गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल लगाए जाते थे तो गवर्नमेंट कभी भी इन चीजों के ऊपर मोरल चेक नहीं कर पाती थी कि एक्चुअली में काम हो रहा है या फिर जो एम्प्लॉयज है, मतलब जो सरकारी एम्प्लॉयज है वो क्या कर रहे हैं, जबरदस्ती का डिले कर रहे हैं। एंड इनएफिशिएंसी भी यहाँ पे पाई गई किसके अंदर, पब्लिक सेक्टर के एम्प्लॉयज के अंदर। तो कहते हैं फोर्थ इसका जो मेजर ऑब्जर्वेशन था वो क्या था, growth rate of GDP had fallen sharply in high cost economic system came into being. इसने बोला साथ के साथ हमारी जो ग्रोथ रेट थी वो भी कैसी हुई, डाउनफॉल होना शुरू हो गई, गिरना शुरू हो गई। ऑब्वियस सी बात है कि अगर एक चीज बताओ, चीजें लिबरल नहीं है, मतलब चीजें क्या है इजी है नहीं काम करने में, हर बार गवर्नमेंट की क्या है रेस्ट्रिक्शन लग रही है कि कभी कहते हैं हम प्राइस को कंट्रोल करेंगे, कभी कहते हैं कि हम तुम्हें लाइसेंस प्रोवाइड करेंगे, कभी कहते हैं कि हम तुम्हारे यहाँ पे प्राइस की फिक्सेशन करेंगे। तो कहीं ना कहीं दिक्कत क्या होगी, सामने वाले को प्रॉब्लम होती थी बिजनेस को करने में, जिसकी वजह से हमारा क्या होने लगा कि ग्रेजुअली हमारी जो जीडीपी थी उसकी जो ग्रोथ रेट है वो क्या होने लग गई, डाउन होने लग गई, ठीक है। तो ये कुछ ऑब्जर्वेशन थे जो हमने क्या करे, फील करे किससे, लिबरलाइजेशन से पहले। कहते हैं in view of these fact liberalisation of economy was considered a key component of NEP. कहता है कि इन सारी चीजों को देखते हुए जो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थी उसको ऐसा महसूस हुआ कि हमें क्या है New Economic policy को अडॉप्ट करना चाहिए। अब कहते हैं greater reliance was to be to be placed on market forces rather than checks and control. तो इन्होंने क्या बोला, हमारे यहाँ पे क्या है ग्रेटर रिलायंस, रिलायंस का मतलब क्या होता है भरोसा, was to be placed on market forces rather than checks and control के ऊपर। तो इन्होंने क्या बोला कि देखो मार्केट फोर्सेस के ऊपर हमें काम करना चाहिए। ये मार्केट फोर्सेस क्या होते हैं सबसे पहले तो ये समझते हैं, इसको बोलते हैं सप्लाई एंड डिमांड। इसका मतलब इन्होंने बोला कि बेहतर है कि हम क्या करें, चेक लगाएं, कंट्रोल लगाएं, मतलब बार बार ये बोले कि अब हमसे लाइसेंस लो, बार बार हम बोले कि हम प्राइस कंट्रोल करें, क्यों ना हम मार्केट के ऊपर सब कुछ छोड़ देते हैं। मार्केट के ऊपर छोड़ने का मतलब क्या है, जैसे मान के चलो एक छोटा सा यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं।
जैसे ये है मिस्टर ए, ठीक है, ये कुछ भी एक सामान बनाते हैं, मान के चलो कि एक चेयर बनाते हैं, ठीक है, इनका चेयर बनाने का क्या है, बिजनेस है, चेयर बनाने का बिजनेस है। अब इनसे गवर्नमेंट क्या कहती है, 1991 से पहले, मतलब New Economic policy आने से पहले ये कहते हैं कि जो भी तुम चेयर बनाओगे ना इसका प्राइस हम डिसाइड करेंगे कितने का सेल होना चाहिए। अब इसने बोला कि गवर्नमेंट ने बोल दिया आप इसे हजार रुपए का क्या कर सकते हो, सेल कर सकते हो। अब दिक्कत ये है कि अगर ये क्या करे, मिस्टर ए इसको थाउजेंड रुपीज में इसको बेचते हैं तो इसको क्या है, कॉस्टिंग निकल नहीं पा रही, मतलब इसको बना के ही इसने क्या करा, तैयार करा नाइन हंड्रेड रुपीज में। अब ये हंड्रेड रुपीज के मार्जिन में कैसे काम करे, मतलब अगर ये हंड्रेड रुपीज के मार्जिन में काम करते हैं तो इसमें से इसको एम्प्लॉय की कॉस्ट भी निकालनी है, अपने रेंट भी पे करना है, अपना इलेक्ट्रिसिटी भी पे करना है, अपना टेलीफोन बिल भी पे करना है, तो इसको क्या है, प्रॉब्लम आ रही है अपने लिए प्रॉफिट मार्जिन को अर्न करने में। लेकिन 1991 में इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि हमें क्या है, कंट्रोल एंड चेक्स को क्या कर देना चाहिए, खत्म कर देना चाहिए। क्या ये एक तरीके से कंट्रोल एंड चेक ही तो है, है ना, कि गवर्नमेंट ने बोला कि आप हजार रुपए के स्पीच को बेचो, तो इन्होंने क्या बोला कि बजाय इसके कि हम कंट्रोल एंड चेक लगाए, हमें क्या करना चाहिए, मार्केट फोर्सेस के ऊपर छोड़ देना चाहिए सब कुछ। क्या करना चाहिए, मार्केट फोर्सेस के ऊपर छोड़ देना चाहिए। मार्केट फोर्सेस के ऊपर छोड़ने का मतलब क्या है कि डिमांड एंड सप्लाई आपस में काम करेंगे। डिमांड एंड सप्लाई क्या करेंगे, आपस में काम करेंगे। मतलब एक कौन है, मिस्टर ए है, जो कि क्या है, सेलर है, ठीक है, जो कि क्या है, सेलर है। एक मिस्टर क्या है, पी है, जो कि कौन है, बायर है। इन्होंने बोला कि काम करो, सेलर और बायर को डिसाइड करने दो कि वो चेयर कितने रुपए में खरीदना चाहते हैं। अगर सेलर ने उसका रेट बोला, सपोज करो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज, जो कि गवर्नमेंट ने डिसाइड नहीं करा, मिस्टर ए के पास पावर है कि वो खुद से डिसाइड कर सकते हैं। और मिस्टर पी ने बोला कि नहीं, मतलब मिस्टर पी ने क्या करा, बार्गेन करो, और मिस्टर पी ने इसको क्या है, तेरह सौ रुपए में खरीदने के लिए तैयार हो गए। तो ये इसका क्या हो जाएगा, सेल प्राइस हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, इसका सेल प्राइस हो जाएगा। तो बेहतर ये है कि हम कंट्रोल एंड चेक्स लगाए, हमें मार्केट फोर्सेस के ऊपर छोड़ देनी चाहिए चीजों को, जिससे कि जो मास्टर बायर है एंड जो सेलर है वो क्या करे, अपनी रेशनल थिंकिंग के थ्रू जो हमारी ट्रेडिंग एक्टिविटीज है उनको क्या कर सके, परफॉर्म कर सके, ठीक है। तो चलो, कहता है कि greater reliance was to be placed on market forces, कहता है rather than checks and control. तो इसने बोला चेक्स एंड कंट्रोल को हटाओ, किस पे काम करो, मार्केट फोर्सेस के ऊपर काम करो, ठीक है। तो इसने बोला कि अच्छा ये चीजें आई कहाँ से, क्या ये इंडिया का एक जिस्ट था, एक आइडिया था कि वो सिर्फ इसको प्लेस करना चाहती थी, या इससे पहले कहीं पे ये चीजें हो चुकी थी? तो कहता है कि ऑब्वियस है, example of developing country like Korea हो गया, Thailand, Singapore that had achieved rapid growth due to liberalisation. तो इसने बोला कि ऐसा नहीं है कि इंडिया इसको क्या कर रही थी, सडन करने जा रही थी, मतलब इन इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को इंडिया ऐसा नहीं कि सडनली करने जा रही थी, बल्कि इससे पहले कई सारे डेवलपिंग नेशन थे जिन्होंने क्या करा, New Economic policy रिफॉर्म्स को अपनाया और उनके वहां पे जो है वो डेवलपिंग स्टेज से डेवलप्ड स्टेज पे पहुंचे, जिसमें से मेजर अगर हम बात करें तो कोरिया हो गया, हमारा थाईलैंड है, सिंगापुर है, जिन्होंने क्या करा कि अच्छी खासी रैपिड ग्रोथ को इन्होंने क्या करा, अचीव करा, किसकी वजह से, ड्यू टू लिबरलाइजेशन, ठीक है। आई होप यहाँ तक चीजें समझ में आ गई होगी। अभी अपने आगे बढ़ते हैं।
अगर हम बात करें कि लिबरलाइजेशन के अंदर कौन कौन से इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को लाया गया, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स अंडर लिबरलाइजेशन के बारे में अगर हम पढ़े तो हमें चार रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स है, इसके बाद हमें क्या पढ़ना है, फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ना है, फिर फिस्कल रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ना है, और उसके बाद क्या करना है, एक्सटर्नल सेक्टर रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ना है। ठीक है, किसके बारे में पढ़ना है, सबसे पहले पढ़ना है इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स के बारे में। अगर एग्जाम में लिखने को आ जाता है कि describe the economic reforms under liberalisation, तो आपको बिल्कुल इसी तरीके से आंसर लिख के आने चाहिए कि there are majorly four economic reforms are covered under liberalisation. Number one industrial, then financial, then fiscal, then external sector. One by one समझते हुए चलना, नेम से ही सब कुछ पता चल जाता है कि कहाँ पे किसके बारे में बात कर जाए। तो इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स का मतलब इंडस्ट्री के अंदर रिफॉर्म्स लेके आया गया। इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स को सबसे पहले कवर करते हैं तो कहता है कि लिबरलाइजेशन वर्चुअली इंप्लाइड डीरेगुलेशन। अच्छा, डीरेगुलेशन का मतलब क्या होता है? डीरेगुलेशन का मतलब होता है रेगुलेशन को खत्म करना। ठीक है, end of, end of restrictions, है ना, ये इजी मतलब होगा इसका, एंड ऑफ रेस्ट्रिक्शंस। ठीक है, तो इसने बोला कि लिबरलाइजेशन का virtually implied, virtually implied deregulation of industrial sector economy. इसने क्या बोला कि लिबरलाइजेशन ने क्या करा, डीरेगुलेशन करा सबसे पहले industrial sector of the economy का, जिसमें से मेजर, मेजरली हमें क्या है इसके अंदर पांच टॉपिक को कवर करना है। सबसे पहली चीज इसने क्या करी, इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर अबॉलिशन करा इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग का। क्या करा, अबॉलिश करा। अबॉलिश का मतलब होता है खत्म कर देना, खत्म करा इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग का। इन्होंने बोला कि अगर आपको इंडियन बिजनेसमैन से इन लोग, इन्होंने क्या बोला, किसने, हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने, इन्होंने बोला कि अगर आप बिजनेस करना चाहते हो ना तो आपको बार बार लाइसेंस लेने के लिए हमारे यहाँ पे आने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, अगर आपका बिजनेस इस नेचर का है जो बहुत सीरियस प्रोडक्ट अगर आप नहीं बना रहे हो तो आपको हमारे पास बार बार लाइसेंसिंग के लिए आने की जरूरत नहीं है। हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से अबॉलिशमेंट कर रहे हैं किसका, इंडस्ट्रियल मतलब लाइसेंसिंग का। और ऐसा नहीं था कि 1991 में ही हमने सारी लाइसेंसिंग को हटा दिया था, धीरे धीरे गवर्नमेंट को जिन जिन प्रोडक्ट्स में लगता गया कि यार यहाँ पे हमें अब लाइसेंसिंग को लगाने की जरूरत नहीं है, वहां से धीरे धीरे गवर्नमेंट ने क्या करा, उसे विड्रॉ करना शुरू करा। बट ऐसा नहीं था कि आपको आ, मतलब इसको सिंगल उसमें करा गया। ठीक है, तो कहते हैं in July 1991 a new industrial policy was announced, it abolish the requirement of licensing except for the following five industry. इन्होंने क्या बोला, जुलाई 1991 में इन्होंने बोला कि जो हमारे यहाँ पे जो लाइसेंसिंग की प्रथा है सबसे पहले तो उसे खत्म किया जाए, क्योंकि लाइसेंसिंग दिक्कत क्या होती है कि जो हमारे यहाँ पे जो बिजनेसमैन है जो काम करना चाहते हैं वो क्या करते हैं, कई बार इन लाइसेंसिंग सिस्टम के चक्कर में क्या है काम कर ही नहीं पाते। ठीक है, तो in July 1991 a new industrial policy was announced. इसने अबॉलिश करा कि हमारे यहाँ पे जो रिक्वायरमेंट है ना लाइसेंसिंग की वो खत्म कर दी कर दी जाए। लेकिन उसको क्या है, मेजरली इन्होंने पांच इंडस्ट्री ऐसी थी जिसमें इन्होंने बोला कि नहीं, यहाँ से अभी भी लाइसेंसिंग हटाने की जरूरत वो नहीं है, मतलब यहाँ पे अभी भी लाइसेंसिंग का होना जरूरी है, अगर यहाँ से हम हटा देंगे तो हमें क्या है प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है।
जिसमें से पहली इंडस्ट्री कौन सी हो गई, लीकर इंडस्ट्री हो गई। लीकर इंडस्ट्री में इन्होंने बोला कि अगर कोई पर्सन ऐसा है जो लीकर के बिजनेस में इन्वॉल्व होना चाहता है तो उसको क्या है, लाइसेंस लेना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है जो लीकर है वो कैसा प्रोडक्ट है, वो एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि हमारी क्या होती है, हमारी लाइफ के लिए क्या है, एक तरीके से डेथ थ्रेट के रूप में भी काम कर सकता है, इंजूरियस होता है, ठीक है। उसके बाद इसने बोला जो सिगरेट्स हो गई, इसके ऊपर भी इन्होंने क्या बोला कि लाइसेंसिंग सिस्टम रहेगा ही रहेगा, ऐसा नहीं है अगर इस तरीके से यहाँ से लाइसेंसिंग हटा दी जाए तो इतनी ज्यादा मात्रा में इनका बेसिकली प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन होगा कि कहीं ना कहीं हमारे आने वाले उसको क्या करेगी, यूथ को खराब करेगी। तो कहीं ना कहीं यहाँ से हमारी क्या हो जाएगा, डिजास्टर आएगा किसमें, ह्यूमन कैपिटल के अंदर। तो इसीलिए उन्होंने क्या बोला, इस वाले सेक्टर में भी अभी भी हमें क्या है, लाइसेंसिंग रखने की जरूरत है। आगे इसने बोला डिफेंस इक्विपमेंट, ऑब्वियस है कि डिफेंस इक्विपमेंट में आप अगर लाइसेंसिंग को हटा दो तो कई बार क्या है, ये एक भयानक रूप भी ले सकती है, क्योंकि हमें नहीं पता कि सामने वाला जो हमारे यहाँ पे डिफेंस इक्विपमेंट्स बना रहा है, जो गन्स को बना रहा है, गन्स वगैरह को जो बना रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि इलीगल उसमें यूज करना लगे ये, ठीक है। तो इसीलिए इसने क्या बोला, पहला लीकर, दूसरा सिगरेट, तीसरा हमारा क्या हो गया, डिफेंस इक्विपमेंट हो गया, जहां से इन्होंने बोला कि अभी भी आपको क्या है, यहाँ पे लाइसेंसिंग को रखने की जरूरत है। उसके बाद इंडस्ट्रियल के इंडस्ट्रियल एक्सप्लोसिव, ठीक है, इन सब के ऊपर भी इन्होंने क्या बोला कि अभी भी लाइसेंसिंग रखने की जरूरत है। और उसके अलावा जितने भी हमारे जो केमिकल्स हैं उनको इन्होंने क्या बोला कि यहाँ से हम अभी भी अपने इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग को नहीं हटा सकते, क्योंकि ये सारे के सारे कैसे सीरियस नेचर के प्रोडक्ट हैं जहाँ पर लाइसेंस का होना जरूरी है, ठीक है। तो ये हमारा क्या था, पहला रिफॉर्म्स था किसके अंदर, इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स के अंदर, जहां पे इसने क्या बोला कि अबॉलिशमेंट होना चाहिए इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग का। इसके अलावा अगर आपको स्कूल खोलने हैं, इसके अलावा अगर आपको मान लो कि प्लास्टिक का कोई बिजनेस करना है, इसके अलावा अगर आप आयरन के बिजनेस में जाना चाहते हो तो वेल एंड गुड, आप इजीली जा सकते थे, आपको लाइसेंस की कोई जरूरत नहीं थी, ठीक है। आगे हमारा जो सेकंड रिफॉर्म्स था वो था contraction of public sector. Contraction का मतलब होता है किसी चीज का सिकुड़ हो जा, सिकुड़ जाना। तो पब्लिक सेक्टर तो सिकुड़ेगा नहीं, यहाँ पर हो गया उसका कम हो जाना। अच्छा, एक छोटी सी चीज समझते हैं, देखो यहाँ पे हर्ट नहीं होना बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, कि हम पब्लिक सेक्टर के बारे में ऐसा बोल रहे हैं, हम प्राइवेट सेक्टर के बारे में ऐसा बोल रहे हैं, एक्चुअली हम जो रियलिटी है उसे पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कहता है कि under the new economic new industrial policy, सबसे पहले तो हम पब्लिक सेक्टर के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ते हैं कि यहाँ पे पब्लिक सेक्टर का मतलब क्या हुआ और ये क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। देखो, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस वो एंटरप्राइजेस होते हैं जो गवर्नमेंट की अंडरटेकिंग्स होती है, ठीक है। पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस वो एंटरप्राइजेस होती है जो क्या है, गवर्नमेंट की अंडरटेकिंग होती है। अब यूजुअली यहाँ पे क्या होता है कि गवर्नमेंट की अंडरटेकिंग होने के कारण जो एम्प्लॉयज होती है उनकी क्या होती है, जॉब सिक्योरिटी होती है। क्या होती है उनकी, जॉब सिक्योरिटी होती है। अब उनको लगता है कि यार जॉब सिक्योरिटी तो हमारे पास है ही और हमारे डिपार्टमेंट में टोटल कितने लोग काम कर रहे हैं, लेट्स सपोज कि यहाँ पे हंड्रेड लोग एम्प्लॉय क्या है काम करते हैं। अब उनको लगता है कि मान लो अगर हंड्रेड में से मैं अकेला, एक किसी इंडिविजुअल को लगता है कि अगर मैं काम ना भी करूं तो बाकी के 99 लोग तो काम कर ही रहे हैं ना, तो एक काम करता हूँ, मैं काम नहीं करता, बाकी के 99 लोगों को काम करने दो। लेकिन दिक्कत क्या होती है, हर एक एम्प्लॉय की सेम टेंडेंसी होती है, उनको लगता है कि यार यहाँ पे जॉब का सिक्योरिटी तो है ही, तो हम क्या कर रहे हैं, काम नहीं कर रहे। तो धीरे धीरे होने क्या लगता है कि इनकी जो टेबल होती है उस पर काम जमा होने लग जाता है और गवर्नमेंट को क्या है वहां पे लॉस को फेस करना पड़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम गवर्नमेंट की क्या है, एम्प्लॉय की कॉस्ट तो जा ही रही है, एम्प्लॉय की क्या है कॉस्ट जा रही है, लेकिन क्या उसके बदले में गवर्नमेंट का आउटपुट मिल पा रहा है? नहीं। कॉस्ट कैसी है, हाई हो जा रही है, लेकिन आउटपुट कैसा है, कहीं ना कहीं आउटपुट क्या है, नीचे की तरफ आना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट को क्या होता है, नुकसान होना शुरू हो जाता है पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के कारण। तो इसने बोला कि under the new industrial policy number of industry reserve for the public sector was reduce from 17 to 8। पहले जहां पे गवर्नमेंट ने क्या बोला था कि 17 इंडस्ट्री कैसी रहेंगी, हमारी पब्लिक इंडस्ट्री रहेंगी, उसके बाद इन्होंने क्या करा, उसको खत्म करके कम करके कहाँ पे लेके आ गए, 8 पे लेके आ गई। मतलब इन्होंने बोला कि 17 में से इन्होंने जो नौ इंडस्ट्री इंडस्ट्री थी उसको क्या करा, धीरे धीरे पब, पब्लिक हाथों से प्राइवेट हाथों में सेल करना शुरू कर दिया। In 2010-11 the number of these industry were reduced merely to 2। और अब अगर तुम देखोगे तो आज की डेट में सिर्फ दो ही इंडस्ट्री ऐसी है जहां पर गवर्नमेंट ने पब्लिक सेक्टर को, सॉरी प्राइवेट सेक्टर को आने नहीं दिया है। एक हो गई हमारी एटॉमिक एनर्जी एंड दूसरा हो गया हमारा कौन सा, रेलवे। मतलब रेलवे पे अभी पूरी तरीके से जो मोनोपोली है वो किसकी है, इंडियन गवर्नमेंट की है। एटॉमिक एनर्जी पे किसकी है, इंडियन गवर्नमेंट के। इसके अलावा जितने भी सेक्टर हैं उन सब में प्राइवेट और पब्लिक दोनों ही प्लेयर क्या है, काम कर रहे हैं। और यहाँ पे अब दिक्कत क्या हो चुकी है कि जो पब्लिक प्लेयर्स हैं उनको काम करना पड़ता है, उनको पता है कि अगर हम यहाँ पे काम नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं क्या है, हमको एक दिन मार्केट से आउट होना पड़ जाएगा, ठीक है। जिसमें से बैंकिंग उसका क्या है, एक परफेक्ट एग्जांपल है, इंश्योरेंस हो गया, बैंकिंग हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, ठीक है। इसके बाद हमारी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हो गई। ये कुछ हमारे एग्जाम्पल्स है जहाँ पे क्या है, पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर दोनों ही क्या कर रहे, साथ साथ में काम कर रहे हैं, ठीक है। तो चलो ये क्या है इंडस्ट्रियल सेक्टर का एक मेजर रिफॉर्म्स है। इसके बाद हम बात करते हैं D reservation of production area. अब इसको समझते हैं, डी रिजर्वेशन, रिजर्वेशन का मतलब क्या होता है, किसी चीज को अपने लिए रिजर्व करके रखना है ना, एक तरीके से वहां पर अपने क्या है, सीट बना के रखना। अब इसने बोला कि हमारे यहाँ पे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आने के कारण क्या हुआ, जो हमारे प्रोडक्शन एरियाज थे ना उनका डी रिजर्वेशन हो गया। Many production area which earlier were reserve for SSI, SSI का मतलब क्या होता है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, ऐसी इंडस्ट्री जो छोटे लेवल पे काम कर रही है, ठीक है। तो इसने बोला बहुत सारे प्रोडक्शन एरिया जो कि पहले रिजर्व थे सिर्फ एसएसआई के लिए, बाद में उनको डी रिजर्व करा गया। डी रिजर्व करने के पीछे कारण था, कहता है forces of the market were allowed to determine allocation of resources. इन्होंने क्या बोला कि यहाँ पे इन्होंने बोला कि जो फोर्सेस है ना मार्केट की, अब मार्केट फोर्सेस क्या होते हैं, डिमांड एंड सप्लाई। इन्होंने बोला कि ये खुद से डिसाइड करेंगी कितना कितना रिसोर्सेस का क्या होना चाहिए, एलोकेशन होना चाहिए। मतलब इन्होंने बोला कि गवर्नमेंट को किसी भी तरीके का रिजर्वेशन नहीं देना चाहिए किसी भी एक पर्टिकुलर community को, किसी भी एक पर्टिकुलर सेक्टर को, किसी भी एक पर्टिकुलर बेसिकली इकोनॉमी को। इसने बोला कि मार्केट फोर्सेस डिसाइड करेंगे कौन सा प्लेयर मार्केट में रहेगा एंड कौन सा प्लेयर मार्केट से आउट हो जाएगा। अगर आप एफिशिएंसी के साथ काम करते हो, अगर आप एक अच्छा प्रोडक्ट बना सकते हो तो आप मार्केट में रहोगे, अदरवाइज आपको क्या करना पड़ेगा, मार्केट से आउट होना पड़ेगा। तो ये क्या था हमारा थर्ड इकोनॉमिक रिफॉर्म था, ठीक है। फर्स्ट में हमने क्या पढ़ा कि एबोल्यूशन होना चाहिए हमारे लाइसेंसिंग सिस्टम का। सेकंड में हमने पढ़ा कॉन्ट्रेक्शन होना चाहिए किस चीज का, पब्लिक सेक्टर का। एंड थर्ड में हमने क्या पढ़ा कि डीरेगुलेशन होना चाहिए हमारे यहाँ पे किस चीज का, डी सॉरी रिजर्वेशन होना चाहिए किसका, प्रोडक्शन एरियाज का। आगे इसमें हम पढ़ते हैं एक्सपेंशन ऑफ प्रोडक्शन कैपेसिटी। इसने बोला कि पहले जो प्रोडक्शन की कैपेसिटी थी वो लिंक थी लाइसेंसिंग के साथ, now freedom from licensing implied freedom from capacity constraint. अब इस चीज को समझते हैं, जब तक हमारे यहाँ पे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स नहीं आए थे, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स नहीं आने तक हमारे यहाँ पे क्या थी बेसिकली जो गवर्नमेंट थी ना वो हमारे ही इसको भी डिसाइड करती थी कि हम कितना प्रोडक्शन करेंगे, कितना हम इंपोर्ट करेंगे, क्या हमारे प्रोडक्ट की प्राइसिंग होने वाली है, जिसकी वजह से जो प्राइवेट प्लेयर थे उनको हमेशा क्या लगती थी, इंटरफेरेंस गवर्नमेंट की फील होती थी, एक तरीके से खटकती थी, उन्हें प्रॉब्लम होता था काम करने में। तो इसने बोला कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के आने के साथ क्या हुआ कि जो गवर्नमेंट की प्राइसिंग पॉलिसी है वो विड्रॉ हो गई, गवर्नमेंट की जो कैपेसिटी वाली पॉलिसी है वो भी विड्रॉ हो चुकी थी। अब आज की डेट में जो पब्लिक हमारे सॉरी प्राइवेट हमारे जो प्लेयर्स हैं वो क्या कर सकते हैं, जितना उनके अंदर कैपेसिटी है वो उतना क्या कर सकते हैं, प्रोडक्शन को कर सकते हैं। What to produce and how much to produce was now matter of producer choice depending on market condition. क्या प्रोडक्शन करना चाहिए, कैसे प्रोडक्शन करना चाहिए, कितना प्रोडक्शन करना चाहिए, अब ये प्रोड्यूसर सोचता था ना कि गवर्नमेंट सोचती थी। और प्रोड्यूसर कैसे सोचता था, मार्केट की कंडीशंस के हिसाब से, मतलब उसको जो लगता था कि मार्केट में उसका सेल हो जाएगा वो उन्हीं प्रोडक्ट्स को क्या है बनाता था। तो एक्सपेंशन हुआ किसका, प्रोडक्शन कैपेसिटी का। उसके बाद लास्ट में इसने बोला freedom to import capital goods. इसने क्या बोला कि अच्छा एक चीज मैंने जब तुम्हें चैप्टर नंबर वन पढ़ाया था Indian economy on the eve of independence, वहां पे मैं तुम्हें जब हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर को पढ़ा रही थी तो मैंने तुम्हें बताया था ना कि जो हमारे ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिशर्स ने क्या करा, जो कैपिटल गुड्स थे ना उनकी उनको इंडिया में लेके ही नहीं आए। क्यों? क्योंकि उनको पता था अगर हम इंडिया में लेके आएंगे तो फिर इंडिया क्या करेगी, खुद से उसका क्या करने लगेगी, प्रोडक्शन करने लगेगी। तो हालांकि यहाँ पे क्या हुआ, इंडिया के पास पहले कैपिटल गुड्स नहीं थे, लेकिन लिबरलाइजेशन के आने के बाद चीजें लिबरल हो गई, आसान हो गई। गवर्नमेंट ने क्या करा, अपने जो कोटास थे उनको हटाना शुरू करा शुरू करा, जिसकी वजह से अब हम जो लोग थे वो दूसरे देशों से कैपिटल गुड्स को मंगवा सकते थे और उन कैपिटल गुड्स को ला के उनका प्रोडक्शन उनके ऊपर क्या कर सकते थे, रॉ मटेरियल का यूज करके प्रोडक्शन कर सकते थे। तो liberalisation also implied freedom for the industrialist to import capital goods with a view to upgrading their technology. ठीक है, अभी जो चीज समझाई वो इसने कह दिया। कहता है कि लिबरलाइजेशन की वजह से क्या हुआ है, फ्रीडम हुआ इंडस्ट्रियलिस्ट को कि वो क्या कर सकते हैं, प्रोडक्शन कर सकते हैं by using the updated capital goods. कहते हैं permission was no longer required from the government to enter into international market. अब जो गवर्नमेंट है हमें उससे परमिशन लेने की जरूरत नहीं है कि भाई हमें इंटरनेशनल मार्केट से क्या है सामान मंगवाना है, जिसके लिए आप हमें परमिशन दो कि हम वहां से क्या कर सके, अपने लिए सामान ला सके। तो ये क्या है, हमारे पांच पॉइंट थे जो कि हमें क्या करने थे, इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स के अंदर कवर करने थे। अभी तक तुम्हें चीजें समझ में आ रही है हम क्या पढ़ रहे हैं? अभी हम पढ़ रहे हैं लिबरलाइजेशन। लिबरलाइजेशन के अंदर हमें चार मेजर रिफॉर्म्स को पढ़ना है, जिसमें पहला था हमारा इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स एंड दूसरा हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स के बारे में। चलिए अभी हम पढ़ते हैं फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स के बारे में। देखो इंडस्ट्रियल सेक्टर का मतलब इंडस्ट्री से हो गया, तो फाइनेंशियल सेक्टर किससे मतलब हुआ, फाइनेंस से होगा। अब हमारे यहाँ पे जब भी फाइनेंस का नाम आता है तो सबको पता है कि आरबीआई क्या आती है, हमारे दिमाग में आरबीआई की एक इमेज बन जाती है। तो इसने बोला कि अगर बात करें इंडिया के फाइनेंशियल सेक्टर की, तो इंडिया के फाइनेंशियल सेक्टर में सबसे पहला नाम आता है बैंकिंग का, है ना, बैंकिंग सेक्टर का, banking and non banking financial institutions. इसके बाद दूसरा इसमें आता है स्टॉक एक्सचेंज मार्केट, क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी तो हमारे यहाँ पे क्या करती है, रेगुलेट करती है, है ना, हमारे कौन से सेक्टर को, फाइनेंशियल सेक्टर को। और तीसरा आता है हमारा फॉरेन एक्सचेंज मार्केट का। तो इसने बोला कि इंडिया में जो फाइनेंशियल सेक्टर थे is regulated and control by the RBI. इसको रेगुलेट एंड कंट्रोल किसके द्वारा करा जाता था, आरबीआई के द्वारा। मतलब आरबीआई को जैसा समझ में आता था आरबीआई क्या करती थी, उस तरीके की पॉलिसी बनाती थी। लेकिन लिबरलाइजेशन के आने के बाद एक जो मेजर चेंज आया वो क्या आया कि liberalisation implied a substantial shift in the role of RBI from a regulator to a facilitator. इन्होंने क्या करा, लिबरलाइजेशन के आने के बाद इन्होंने बोला जो आरबीआई है वो पहले जो हमारे यहाँ पे रेगुलेटर की तर, तरीके से काम करते थे, मतलब हमें रेगुलेट करने का काम करते थे, अब वो हमें फैसिलिटेट करने का काम करेगी। रेगुलेट करने का मतलब हो गया हमारे सर पे के ऊपर आके बैठ गई, एंड फैसिलिटेट करने का मतलब होगी कि हमें हाथ पकड़ के लेके चल रही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसने बोला कि लिबरलाइजेशन की वजह से एक सबस्टांशियल एक मेजर शिफ्ट आया आरबीआई के अंदर, जहां पे जो कि पहले हमारी क्या थी रेगुलेट के तौर पे काम कर रही थी, अब क्या करेगी, एक फैसिलिटेटर के तौर पे काम करेगी। कहते हैं as a regulator the RBI would itself interest rate structure for the commercial bank. इसने बोला कि जब आरबीआई क्या करती थी, रेगुलेटर के तौर पे काम करती थी, तो आरबीआई ही डिसाइड करती थी कि किस कमर्शियल बैंक का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होना चाहिए, मतलब कितने पे वो डिपॉजिट एक्सेप्ट करे, कितने पे वो क्या करे, लोन की ग्रांटिंग करे, जिसकी वजह से समटाइम क्या है कमर्शियल बैंक्स को भी प्रॉब्लम होता था, क्योंकि कमर्शियल बैंक की इंटरनल में क्या स्थिति है उसको कमर्शियल बैंक ज्यादा बेहतर समझ पाता है, ठीक है।
तो चलो ये क्या था हमारा फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स था, ठीक है। कहता है as a facilitator the RBI would only facilitate the free play of the market forces and leave it to the commercial bank to decide their interest rate structure. इसने बोला कि जब रेगुलेटर के तौर पे काम कर रही है आरबीआई, तब तो उसने क्या करा कि भाई उसने बोला मैं डिसाइड करूंगी कि मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होना चाहिए, मतलब कितने पे आप डिपॉजिट को एक्सेप्ट करो, कितने पे आप लोन दो, ठीक है, कितना लोन दो, ये सब कुछ मैं बताऊंगी। लेकिन इसने बोला जब 1991 के रिफॉर्म्स आए ना, तो आरबीआई ने सीधा सीधा बोला कि जो मार्केट फोर्सेस है उनको काम करने दो। मतलब अगर एक चीज बताओ, आरबीआई ने बोला कि भाई लोन आप दो 15% पे, लेकिन जो कस्टमर है वो 12% की डिमांड कर रहा है, तो कैसे वहां पर बेसिकली यहाँ पे इनके बीच में आ, एक तरीके से इनके बीच में क्या हो, डील फिक्स हो, ठीक है। तो इन्होंने बोला कि जो कमर्शियल बैंक थे उन्होंने बोला कि लिबरलाइजेशन के आने के बाद हम जो है अपने रेट खुद से डिसाइड करेंगे, आरबीआई इसमें इंटरफेयर ना करे तो बेहतर है, ठीक है। तो इसने बोला कि ये क्या करते थे, सिर्फ फैसिलिटेट करती थी to free play of market forces and leave it to the commercial bank कि आप अपने इंटरेस्ट रेट का स्ट्रक्चर क्या है खुद से डिसाइड कर लो, ठीक है। आरबीआई को बार बार इसमें इन्वॉल्व ना किया जाए तो ही बेहतर है। Free play of the market forces has led to the emergence of private banker both domestic as well as international in the Indian banking system. और कहता है कि लिबरलाइजेशन के आने के साथ साथ कहता है कि यहाँ पे हमारे यहाँ पे क्या हुआ, इमरजेंस हुआ किनका, जो प्राइवेट बैंक है उनका भी, ठीक है। Emergence of private bankers both domestic as well as international. मतलब उसके बाद 1991 के रिफॉर्म्स आने के बाद हमारे यहाँ पे जो प्राइवेट बैंक्स की संख्या है वो बढ़ती चली गई, क्योंकि एक तो चीजें लिबरल हो गई थी, इनको लाइसेंसिंग की जरूरत पड़ नहीं रही थी, ठीक है, ये आराम से काम कर सकते थे, जिसकी वजह से कुछ डोमेस्टिक प्लेयर भी आए, कुछ इंटरनेशनल प्लेयर भी आए। फॉर एग्जाम्पल हमारा एच डी एफ सी हो गया, आई सी आई सी आई हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, ये कुछ हमारे क्या थे डोमेस्टिक प्लेयर थे। इसी के साथ साथ हमारे अगर हम इंटरनेशनल प्लेयर्स की बात करें तो हमारा एच एस बी सी एक बैंक है वो हो गया, ठीक है, अमेरिकन बैंक हो गया, ये कुछ थे जो हमारे क्या थे इंटरनेशनल प्लेयर थे और भारत में आके काम कर रहे थे। और इनका जो कंपटीशन था वो किसके साथ था, पब्लिक सेक्टर बैंक के साथ था। अब दिक्कत क्या थी, पब्लिक सेक्टर बैंक को दिक्कत आई, दिक्कत इनको नहीं है क्योंकि ये तो ऑलरेडी प्राइवेट सेक्टर है, इनको तो पता है कि कैसे ये क्या कर सकते हैं, मार्केट में कम कॉस्ट लगा के ज्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। प्रॉब्लम किसके साथ है, पब्लिक सेक्टर बैंक के साथ आ गई, ठीक है, क्योंकि उनको पहले काम करने की आदत है नहीं, लेकिन इनके साथ कंपटीशन को फेस करने के लिए अब उनको क्या है काम करना पड़ रहा है। तो liberalisation has also allowed FFI to invest in Indian financial market, ठीक है। इस चीज को थोड़ा सा बस समझ लो कि लिबरलाइजेशन के कारण क्या हुआ, जो फॉरेन से जो पैसा आता है इंडिया में वो क्या है, वो इजीली आने लगा, क्योंकि लाइसेंसिंग सिस्टम ऑब्वियस सी बात है खत्म किया जा रहा था, चीजें लिबरल हो रही थी, जिसकी वजह से अब बाहर से भी पैसा आ सकता था इजीली। तो लिबरलाइजेशन की वजह से क्या हुआ, जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं वो अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते थे इंडियन मार्केट में। तो कहते हैं consequent upon these changes financial sector in India has shown a multi dimensional growth and is playing a significant role in the growth and development of the nation और simply we can say economy.
तो इसने बोला कि इसकी वजह से हुआ क्या कि मल्टी डायमेंशनल ग्रोथ हुई किसकी, इंडियन इकोनॉमी की, ठीक है। मतलब अब यहाँ पे क्या था अलग, अभी जब मैंने तुम्हें पढ़ा रही थी तो मैंने तुम्हें बताया था ना कि जो बैंकिंग सेक्टर होता है वो किसी भी कंट्री की क्या होती है, नींव होती है या बैकबोन होती है, उसी की इर्द गिर्द क्या है बाकी के सारे सेक्टर चलते हैं। तो कहता है कि ऑब्वियस सी बात है जो आरबीआई पहले हमारे सर के ऊपर बैठी थी, अब वो हमारा हाथ पकड़ के चल रही थी, वो हमें फैसिलिटेट कर रही थी हमारे बिजनेस को परफॉर्म करने के लिए, जिसकी वजह से क्या है इंडियन इकोनॉमी की कैसे होने लगी, मल्टी डायमेंशनल ग्रोथ होने लगी। आई होप आपको दोनों रिफॉर्म्स समझ में आ गए। अभी हम चलते हैं अपने फिस्कल रिफॉर्म्स की तरफ। तो फिस्कल रिफॉर्म्स क्या कहते हैं, कहते हैं fiscal reforms relate to the revenue and expenditure of the government. इसने बोला जो फिस्कल रिफॉर्म्स है वो रिलेट किससे करते हैं, revenue and expenditure of the government से, ठीक है। फिस्कल इस वर्ड को तुमने जरूर से सुना होगा इससे पहले कहीं ना कहीं पे, ठीक है। तो कहता है कि फिस्कल रिफॉर्म्स रिलेट करते हैं revenue and expenditure of the government से। कहते हैं tax reforms are the principal component of fiscal reforms. Broadly taxes are classified as direct taxes and indirect taxes. इसने क्या बोला, जो टैक्स रिफॉर्म्स होते हैं ना वो प्रिंसिपल कंपोनेंट होते हैं किसी भी फिस्कल रिफॉर्म्स के। अगर हम यहाँ पे देखें भारत में तो कहते हैं कि जो टैक्सेस है उनको दो मेजर कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला कहता है डायरेक्ट टैक्सेस एंड उसके बाद कहता है इनडायरेक्ट टैक्सेस। मोटा मोटी समझ लेते हैं कि डायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं एंड इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं, ठीक है। एक एक पिक्चर के थ्रू समझाते हैं। देखो जैसे मान के चलो कि ये कौन है, मिस्टर बी है ये, ठीक है। ये क्या करते हैं, किसी एक मान के चलो गवर्नमेंट स्कूल में ये क्या है, एक टीचर है, ठीक है। गवर्नमेंट स्कूल में ये क्या है, एक टीचर है, और इनको जो है वो पर मंथ का जो सैलरी मिलता है वो मान के चलो फिफ्टी थाउजेंड इनका क्या है, सैलरी है, ठीक है। अब ये सैलरी क्या है इनकी, फिफ्टी थाउजेंड सैलरी है। ये सैलरी अर्न कौन कर रहे हैं, मिस्टर बी अर्न कर रहे हैं। मिस्टर बी ही सैलरी को अर्न कर रहे हैं और मिस्टर बी को ही सैलरी के ऊपर क्या करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। तो ऐसी इनकम जो कि जिस पर्सन ने कमाई उसी पर्सन को टैक्स उसके पे, ऊपर पे करना पड़ता है, इसे बोलते हैं डायरेक्ट टैक्स। क्या बोलते हैं, डायरेक्ट टैक्स। इसका मतलब जो सैलरी के ऊपर टैक्स पे करा जाता है वो कैसा टैक्स हो गया, डायरेक्ट टैक्स। अगर एक बिजनेसमैन ने प्रॉफिट कमाया उसके ऊपर टैक्स पे कर रहा है तो कैसा टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स। इसी दूसरी तरफ चलते हैं, ये कौन हमारे मिस्टर क्यू हैं, ठीक है। इन्होंने क्या करा, मिस्टर क्यू है, इनका एक शॉप है, ठीक है, इनका क्या है, एक शॉप है, और ये क्या है, मिस्टर एन है, ठीक है। ये कौन है, मिस्टर एन हुए, ठीक है। अभी इन्होंने क्या करा, ये मिस्टर क्यू की शॉप पे जाते हैं और इन्होंने इनसे बोला कि मेरे को क्या करो, एक ना आ, एक टूथपेस्ट का एक पैक दो, ठीक है, टूथपेस्ट का क्या करो, एक पैक दो। अभी इसकी जो टूथपेस्ट की पैक की जो कीमत है वो कितना होगी, वन ट्वेंटी रुपीज। तो मिस्टर क्यू मिस्टर एन से कितने रुपए मांगेंगे, वन ट्वेंटी रुपीज। अब ये जब वन ट्वेंटी इससे मांगेंगे तो ये वन ट्वेंटी का कैसे होगा, देखो इसमें कुछ कुछ ऐसे होता है, जैसे मान के चलो हंड्रेड रुपीज तो जिसने इसका प्रोडक्शन करा उसके पास चला जाएगा, ठीक है, इसमें से बाकी का बचा हुआ दस रुपए ये गवर्नमेंट के पास जाएगा, किसके रूप में, टैक्स के रूप में। एंड बाकी का दस रुपए जो है वो क्या, क्या हो जाएगा, प्रॉफिट मार्जिन हो जाएगा, किसका, मिस्टर क्यू का। तो ये क्या है, ये 120 इस तरीके से तीन बंदों के बीच में क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपने देखा इनकम किसका हुआ, मिस्टर क्यू का, लेकिन टैक्स किसको पे करना पड़ा, मिस्टर एन का। ये किसका एग्जाम्पल हो गया, इनडायरेक्ट टैक्स का। किसका हो गया, इनडायरेक्ट टैक्स का। अब एक छोटी सी चीज बताओ मेरे को, क्या तुम सब लोग डायरेक्ट टैक्स पे करते हो? तो तुम बोलोगे कि हम में से ज्यादातर लोग डायरेक्ट टैक्स पे नहीं करते, क्योंकि हम ना तो किसी बिजनेस को कर रहे हैं या ना ही हम क्या कर रहे हैं, हम कोई सैलरी अर्न कर रहे हैं। तो हो सकता है कि आप में से ज्यादातर बच्चे अभी डायरेक्ट टैक्स पे ना करते हो, लेकिन क्या एक चीज बताओ, तुम लोग इनडायरेक्ट टैक्स पे करते हो? तो इनडायरेक्ट टैक्स तो मेरे हिसाब से पैदा होने के साथ ही क्या है, हम लोग पे करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि अपने आसपास जितनी भी चीजों का हम कंजम्पशन करते हैं सभी में क्या है, टैक्स इंक्लूड होता है, एंड वो टैक्स कहीं ना कहीं बीइंग अ कंज्यूमर हमें क्या करना पड़ता है, पे करना पड़ता है। तो अगर आज की डेट में तुमसे कभी कोई ये बोले कि तू टैक्स पे करता है, तो आप बोलोगे हाँ, आप सबके सब क्या है, टैक्स को पे करते हैं, और इवन हम डेली बेसिस पे क्या कर रहे हैं, टैक्स को पे कर रहे हैं। ठीक है, आई होप चीज समझ में आ गई होगी। चलो बढ़ते हैं वापस से। तो कहता है direct taxes are those taxes, कहता है डायरेक्ट टैक्स वो टैक्सेस होते हैं जिनका जो बर्डन है और which can not be shifted. ठीक है, जिसका जो भार है टैक्स का उसको शिफ्ट नहीं करा जा सकता किसी दूसरे के ऊपर। एग्जाम्पल के लिए हो गया इनकम टैक्स, एग्जाम्पल के लिए हो गया वेल्थ टैक्स। इसी तरीके से कहता है इनकम इनडायरेक्ट टैक्स, कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्स वो होते हैं जिसका जो burden can be shifted, are those taxes the burden of which can be shifted on to the others. ठीक है, तो सिंपल सी डेफिनेशन है, डायरेक्ट टैक्स का burden can not be shifted and indirect tax का बर्डन कैन बी शिफ्टेड। तो इसने बोला कि अगर हम बात करें इनडायरेक्ट टैक्स के एग्जांपल की, तो कहते हैं GST and custom duty are the perfect example for the indirect taxes. कहते हैं prior to liberalisation tax structure in the country has been highly complex and evasive. इसने बोला कि अगर देखा जाए लिबरलाइजेशन से पहले, अच्छा एक छोटी सी चीज मैं तुम्हें बता देती हूँ कि इंडिया क्या है, एक हाईली पॉपुलेटेड कंट्री है, ठीक है, लेकिन इंडिया के बहुत कम ही लोग ऐसे हैं जो टैक्स को पे करते हैं। उसमें टैक्स को पे ना करने के पीछे जो एक मेजर कारण निकल के आता है, कई लोगों की इंटेंशन ही नहीं होती टैक्स पे करने की, वो एक कारण है, बिल्कुल वो एक कारण है। लेकिन कई लोग टैक्स इसलिए भी नहीं पे कर पाते क्योंकि उनको ये पता ही नहीं कि टैक्स पे करा कैसे जाता है। मतलब कहीं ना कहीं 1991 से पहले देखा जाए तो हमारे यहाँ का जो टैक्स स्ट्रक्चर था वो कैसा था, हाईली कॉम्प्लिकेटेड था। ठीक है, तो कहते हैं fearing a heavy burden of taxation people would often evade taxes. लोग क्या करते हैं, टैक्स की चोरी करना शुरू कर देते हैं। Now tax structure has been simplified and moderate, this has a tax compliance and therefore tax.
Revenue of the government. तो इसने क्या बोला कि जिसकी वजह से 1991 में जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट थी उसने इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में एक चीज को फील करा कि हमारे यहाँ पे लोग टैक्स पे नहीं कर पा रहे, जिसके पीछे दो कारण है, या तो लोगों को टैक्स पे करना ही नहीं आता या फिर लोग टैक्स पे करना ही नहीं चाहते। जो लोग टैक्स पे करना नहीं चाहते उनके ऊपर हम गवर्नमेंट क्या है टाइम टाइम पे एक्शन लेती रहती है, लेकिन जो लोग टाइम टैक्स पे करना चाहते हैं पर उनको टैक्स पे कैसे किया जाए ये समझ में नहीं आता, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या करा, अपने टैक्स स्ट्रक्चर को सिंप्लीफाई करने की कोशिश करी। ठीक है, आई होप यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अभी हम आगे बढ़ते हैं अपने, कहता है एक्सटर्नल सेक्टर रिफॉर्म्स। तो कहता है कि जैसे नाम से ही पता चलता है एक्सटर्नल का मतलब क्या हो गया, बाहर के। तो एक्सटर्नल सेक्टर रिफॉर्म्स में दो चीजों को इंक्लूड करा गया। सबसे पहले कहता है फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म्स को और दूसरा कहता है फॉरेन ट्रेड पॉलिसी रिफॉर्म्स को। कहता है foreign exchange reforms were initiated in 1991 with the devaluation of the Indian rupee against foreign currency. तो इसने बोला फॉरेन एक्सचेंज रिफॉर्म्स को इनिशिएट करा गया स्टार्टिंग, ऑब्वियस सी बात है 1991 में। कहते हैं विद द डिवैल्यूएशन, जब हमारी जो इंडियन रुपी थी वो क्या हो रही थी, डिवैल्यूएट हो रही थी, ठीक है, अगेंस्ट फॉरेन करेंसी के। मतलब जो बाकी की जो करेंसी थी वो तो ग्रेजुअली क्या कर रही थी, बढ़ रही थी, लेकिन अपना जो इंडियन रुपी है वो नीचे आते जा रहा था, जिसकी वजह से क्या है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को इंट्रोड्यूस करा गया। अच्छा, एक छोटी सी चीज तो मैं बता देती हूँ कि आज की डेट में अगर आप देखो तो हमारा जो डॉलर है उसकी कीमत कितनी है, तो ऑन ऑन एवरेज अगर आप लगा के देखोगे लास्ट मंथ का, तो आप देखोगे कि एक रुपए के बराबर, सॉरी, एक डॉलर जो है हमारा अस्सी रुपए के बराबर है। मतलब आज की डेट में अगर मेरे को एक डॉलर खरीदना है तो मेरे को बदले में अस्सी रुपए पे करने पड़ेंगे। लेकिन क्या तुम्हें पता है 1947 में हमारा जो one dollar equal to one rupee था, तो सोचो कि उन लोगों ने कितना ग्रो करा और हम लोग कितना पीछे रह गए। तो इसके पीछे बहुत सारे कारण रहे, ठीक है, जिसके, जिसमें एक मेजर कारण ये भी है कि मिसमैनेजमेंट ऑफ पब्लिक सेक्टर, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं, devaluation implies a fall in the value of rupee vis-a-vis कहते हैं, यूएस डॉलर और British pound. Followed by devaluation in 1991, the exchange value of Indian rupee in the international market was left to the free play of the market forces. अब इसने क्या बोला, इसने बोला अगर हम फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व उसकी बात करें तो कहते हैं जो डिवैल्यूएशन होता है ना, डिवैल्यूएशन का मतलब होता है फॉल इन वैल्यू, ठीक है, ऑफ रुपी, ठीक है। ये क्या हो गया, डिवैल्यूएशन मतलब नीचे की तरफ होना, किस चीज का, fall in the value of rupee का, इन कंपेरिजन टू या तो यूएस डॉलर की बात कर लो, ब्रिटिश पाउंड की बात कर लो, किसी भी एक, अ, करेंसी की, ठीक है। तो कहते हैं कि फॉलोड बाय डिवैल्यूएशन 1991 की जो डिवैल्यूएशन हो रही थी करेंसी में, उसमें exchange value of Indian rupee in the international market was left to the free play of the market forces. मतलब सेम जो इन्होंने बाकी सारी चीजों में करा वो इन्होंने यहाँ पे भी करा। इन्होंने बोला कि अब हमारे यहाँ पे जो रुपी है वो कैसे रिएक्ट करेगी, वो मार्केट फोर्सेस के हिसाब से रिएक्ट करेगी। Presently exchange rate is determined by the forces of supply and demand in the international exchange market. आज की डेट में हमारे एक रुपए की कितनी कीमत है, मतलब एक रुपए में हमारा डॉलर का कितना हिस्सा आ पाएगा, ये किसके कारण पता चल पाता है, ये पता चलता है सप्लाई एंड डिमांड के कारण। मतलब मा-, इनको, अ, अगर देखा जाए तो इनको बोला क्या जाता है, इन्हीं को बोला जाता है मार्केट फोर्सेस के द्वारा। तो यहाँ पे एक छोटी सी चीज समझने वाली है।
कि अच्छा एक चीज बताओ, अगर आप इंटरनेट पे चेक करोगे तो आपके जो डॉलर का रेट है वो हर दिन घटता बढ़ता रहता है। क्यों? क्योंकि हर एक दिन हमारा जो बिजनेस है वो ऊपर नीचे जाता है, ठीक है। आई होप चीजें समझ में आ रही होंगी। मेरे को पता है कि आपके हिसाब से ये टॉपिक क्या है, थोड़ा टफ टॉपिक है, आप उतना कोरिलेट नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन आपके सिलेबस का पार्ट आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। मैं कहीं ना कहीं चीजों को इजी वे में कर, करने की कोशिश कर रही हूँ। तो foreign trade policy underwent a substantial change in the wake of liberalization. Tariff restrictions have been considerably moderate, कहते हैं rather withdrawn from the many items of export and import. तो इसने बोला कि जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी थी ना उसमें सबस्टांशियल चेंज लाया गया, ठीक है। कहते हैं जैसे कि इसने बोला कि जो टैरिफ रेस्ट्रिक्शंस थे, मतलब टैरिफ समझते हो, tariff is related to tax rates, ठीक है। तो tariff restrictions have been considerably moderate थे, कहते हैं rather withdrawn from many items of export and import से भी इसको क्या करा गया, विड्रॉ करा गया। इन्होंने बोला कई सारे प्रोडक्ट जैसे मान लो कि यहाँ से जाने चाहिए यूएसए में, ये कई सारे प्रोडक्ट जो यूएसए से इंडिया में आने चाहिए। अब दिक्कत क्या है, या तो हम भेज नहीं पाते या फिर हम मंगा नहीं पाते। क्यों? क्योंकि उनके ऊपर टैरिफ का रेट ही बहुत ज्यादा है। तो लिबरलाइजेशन के आने के बाद गवर्नमेंट ने क्या है, इन टैरिफ के रेट्स को क्या करा, दोबारा से क्या करा, रिव्यू करा और उसके बाद देखा कि किसको लगाने की जरूरत है और किसको विड्रॉ करने की जरूरत है। Instead of policy of protection to the domestic industry, now there is the policy of survival to the fittest. ये एक बहुत अच्छी लाइन है, इसको समझा देती हूँ कि क्या बोलना चाहता है। कहता है यहाँ तक कि कहता है पॉलिसी ऑफ प्रोटेक्शन के ऊपर काम ना करके बेहतर है कि आप सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट की तरफ काम करो। मतलब एक तो चीजें होती है कि आप क्या करो, अपने आप को प्रोटेक्शन करते हुए चल रहे, लेकिन अगर आप प्रोटेक्ट करते हुए चलोगे तो आपको बहुत ज्यादा क्या है लॉस होने वाला है। आप इस तरीके से सर्वाइवल लंबे समय तक नहीं कर सकते। तो आपको क्या करना चाहिए, सर्वाइव करना चाहिए फिटनेस के लिए। मतलब कि कैसे मैं अपने आप को फिट कर सकूं, कैसे मैं अपने आप को बेहतर कर सकूं। अगर आज की डेट में आप नरेंद्र मोदी जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी पॉलिसी को देखोगे तो वो काम किसके ऊपर कर रहे हैं, वो पॉलिसी ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर काम नहीं करते, वो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के ऊपर काम करते हैं। जैसे उन्होंने मेक इन इंडिया का प्रोजेक्ट लेके आ गए कि भाई हमारे यहाँ पे क्या है, हम क्यों बाहर से सामान मंगवाए, हम क्यों ना इंडिया में इसका प्रोडक्शन कर लें, तो ये मेक इन इंडिया की क्या है पहल है। इसी तरीके से उन्होंने बोला कि एक चीज बताओ, हमारे यहाँ पे जो ब्लैक मनी ब्लैक मनी हम करते हैं, ब्लैक मनी ऐसी मनी तो है जिसके ऊपर टैक्स नहीं पे करा जा रहा, तो क्यों ना हम सारे लोगों को बैंकिंग चैनल से जोड़ दें, ठीक है। तो ये उनके क्या है जिसमें उन्होंने जनधन योजना को शुरू करा था फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए। तो ये कुछ क्या है इंडियन जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है मिस्टर नरेंद्र सिंह नरेंद्र मोदी, उसमें उन्होंने क्या बोला कि हमें पॉलिसी ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर ना काम करके सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट के ऊपर काम करना चाहिए। तो market competition has replace the policy of quotas and tariff. इन्होंने क्या बोला, जो मार्केट पॉलिसी है इन्होंने हटाया किसको, कोटा एंड टैरिफ को, बल्कि इन्होंने बोला कि efficiency is the benchmark of growth not simply expansion, ठीक है। तो ये क्या है हमारा एक्सटर्नल सेक्टर रिफॉर्म्स था। अभी तुम्हें समझ में आया कि हमने क्या क्या इसके अंदर कवर कर लिए। चलो एक बार फटाफट पूरे चैप्टर को समझ लेते हैं हम क्या है करके। इस पूरे चैप्टर में हमने सबसे पहले पढ़ा कि हमारा इकोनॉमिक रिफॉर्म्स क्या होता है। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की मैंने तुम्हें डेफिनेशन बताया कि economic reform set of economic policy है जो कि एक्सेलरेट करता है pace of growth and development किसी भी एक नेशन के। हमने समझा कि क्यों इकोनॉमिक रिफॉर्म्स करना चाहिए, तो हमने समझा कि नाइन्टीज के जो हमारे क्राइसिस थे, जिसमें नाइन्टीज के क्राइसिस में मैंने आपको पांच छह क्राइसिस के बारे में बता दिया, उनको उनसे मीट आउट करने के लिए, उनसे बाहर निकलने के लिए हमें क्या है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को लाना पड़े। अगर हम इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की ब्रांचेस की बात करते हैं तो तीन मेजर ब्रांचेस है, liberalisation, privatisation and globalisation. Liberalisation को आज हमने कवर करा। लिबरलाइजेशन में हमने क्या समझा था कि गवर्नमेंट को एलिमिनेट करना चाहिए अपने कोटा सिस्टम को, या अपने एलिमिनेट करने चाहिए कंट्रोल्स को over the economic activity of the state, ठीक है, मतलब चीजों के प्रति उदार होने के लिए बोला गया। फिर हमने देखा कि कुछ हमारी ऑब्जर्वेशन थी जहां पर हमने ऑब्जर्वेशंस के बारे में पढ़ा था, ठीक है। फिर हमने समझा कि हमारे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स अंडर लिबरलाइजेशन क्या क्या है, जिसमें हमने चार रिफॉर्म्स पढ़े। इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ा, जिसमें मैंने आपको मेजर पांच टॉपिक करवा, कवर करवाए, ठीक है। फिर हमने फाइनेंशियल पढ़ा, फिस्कल पढ़ा एंड एक्सटर्नल पढ़ा, जिसमें से इंडस्ट्रियल में मैंने तुम्हें समझाया था एबोल्यूशन ऑफ इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग के बारे में। फिर मैंने बताया कॉन्ट्रेक्शन होता है पब्लिक सेक्टर का, डी रिजर्वेशन हो गया किसका, हमारा प्रोडक्शन एरियाज का। इसके बाद एक्सपेंशन हुआ प्रोडक्शन कैपेसिटी का, freedom to import capital goods, ये हमने पढ़ा था, ठीक है। मैं तुम्हें एक बार दोबारा से क्यों बता रही हूँ, जिससे कि जितना भी आपने पढ़ा वो एकदम से फिर से क्लिक हो जाए, ठीक है। इसके बाद हमने किसके बारे में पढ़ा, इसके बाद हमने पढ़ा फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स के बारे में, और उसके बाद हमने क्या पढ़ा, फिस्कल रिफॉर्म्स, जिसमें हमने दो तरीके की फिस्कल रिफॉर्म्स पढ़े, direct taxes and indirect taxes के बारे में। पेपर में जब भी तुम पढ़ने के लिए बैठते हो, जब भी तुम वीडियो को देखते हो, ठीक है, तो सबसे पहला काम जो तुम्हें करना है, नोटबुक तो पक्का से लेके बैठना है, या तो बुक्स लेके बैठो या नोटबुक लेके बैठो, बेहतर है कि नोटबुक ही लेके बैठो। और उसमें से जितने भी मेजर चीजें ना, इनके क्या है की पॉइंट्स इसके बनाते चले जाओ, ताकि आपको क्या है रिवीजन में प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। फिर हमने एक्सटर्नल सेक्टर रिफॉर्म्स के बारे में पढ़ा। एक्सटर्नल सेक्टर रिफॉर्म में हमने पढ़ा कि foreign exchange reserve and foreign trade policy के ऊपर हमारे यहाँ पे क्या है चीजों को लिबरल करने की कोशिश करी गई थी, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या है पार्ट वन एंड होता है। आई होप चीजें समझ में आ गई होंगी। पार्ट टू में हम क्या है बाकी के बचे हुए टॉपिक्स को पढ़ेंगे, ठीक है। ये जो अभी हमने टॉपिक पढ़ा है ये हमारा मेन टॉपिक था, ये हमारा सब टॉपिक नहीं है, ठीक है। लिबरलाइजेशन क्या है इस इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का मेजर टॉपिक है। तो आ, उम्मीद कर रही हूँ कि आपको यहाँ तक का लेक्चर समझ में आया होगा, ठीक है। इन एनी केस अगर आपको किसी भी तरीके की कोई भी कंफ्यूजन फील होती है तो आप कमेंट सेक्शन के थ्रू से बता सकते हो, ठीक है, कि आपको लेक्चर कैसा लगा, कहाँ पे आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, जिससे कि मैं उस चीज को रेक्टिफाई करने की कोशिश करूँ, ठीक है। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन के थ्रू पूछ सकते हो। अगर समझ में मेरे को लगेगा कि उसके ऊपर आ, मतलब उसको वहीं पे रिस्पॉन्स किया जा सकता है तो मैं कमेंट सेक्शन के थ्रू बता दूंगी। अगर मुझे लगेगा कि नहीं उसके ऊपर एक मेजर टॉपिक बनना चाहिए तो मैं क्या करूंगी, फिर उसको एक वीडियो के थ्रू कवर कर लूंगी, ठीक है। एंड तब तक के लिए tata, bye bye, thank you so much, bye.